नमस्कार दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आप जानते हैं कि कि गूगल ने Google Web stories का जो फीचर है वो लॉन्च कर दिया है और यदि आपके पास कोई वेबसाइट है, कोई ब्लॉग है, तो आप भी स्टोरीज़ बना सकते हैं और उससे पैसा भी कमा सकते हैं। वहाँ से आपको ट्रैफिक मिलता है जिससे आपकी अर्निंग होती है और जो स्टोरीज़ होती है उसको भी monetise करा सकते हैं। तो दोस्तों, ये वाले वीडियो में मैं आपको बता, बताने वाला हूँ कि गूगल की तरफ से जो वेब स्टोरीज़ की गाइडलाइन आई है उसमें क्या-क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है जो आपको फॉलो करना है। यदि आपकी कोई बड़ी वेबसाइट है और वहाँ पे आप स्टोरी लगाना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या रूल्स को फॉलो करना है, इसके बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहला जो पॉइंट है वो है do not use copyright content. आपको जब भी स्टोरी बनाना है तो कोई भी कॉपीराइट कंटेंट को आपको यूज़ नहीं करना है। आप स्टोरी में अपनी आ, कोई भी इमेज डालते हैं, फ़ोटो डालते हैं, टेक्स्ट डालते हैं या वीडियो डालते हैं, वो खुद का आपका क्रिएट होना चाहिए, किसी दूसरे का आपका कॉपी नहीं होना होना चाहिए। और यदि आप किसी का कंटेंट कॉपी कर लेते हैं और उसको आप स्टोरी में लगा देंगे तो आपकी स्टोरीज ब्लॉक हो जाएंगी और वो लोगों को दिखाई नहीं देंगी। दोस्तों, आगे चलते हैं। तो इसमें इन्होंने कहा है, जो गाइडलाइन में कहा है कि do not use heavy text. आपको स्टोरी में बहुत ज़्यादा टेक्स्ट को यूज़ नहीं करना है। यदि आप ज़्यादा टेक्स्ट यूज़ कर देंगे तो वो स्टोरी का जो पूरा जो फीचर होता है वो पूरा बेकार हो जाएगा, उसका सेंस ही फिर नहीं बनेगा और वो यूज़लेस हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा आपको टेक्स्ट यूज़ नहीं करना है, आपको 180 वर्ड से, से कम की स्टोरी बनानी है। स्टोरी के अंदर आपको 180 वर्ड्स से कम यूज़ करना है टेक्स्ट। दोस्तों, आगे चलते हैं। तो इसमें बताया गया है गाइडलाइन में कि do not use low quality images and videos. जब भी आप जब भी आप स्टोरी बनाते हैं तो आपको लो क्वालिटी की इमेजेस और वीडियोस यूज़ नहीं करना है, आपको हाई क्वालिटी की इमेजेस और वीडियोस यूज़ करना है। बहुत बार क्या, बहुत बार लोग क्या करते हैं कि बहुत ही बेकार क्वालिटी की इमेजेस और वीडियोस डाल देते हैं जिसमें पिक्सल्स फटे हुए होते हैं, तो उस तरह का आपको काम नहीं करना है, ठीक है। ये भी इसमें गाइडलाइन में बताया गया है। और गूगल का ये भी कहना है कि जब आप लो क्वालिटी का इमेजेस और वीडियोस यूज़ करते हैं तो उससे ऑडियंस के ऊपर निगेटिव इम्पैक्ट जाता है। तो आपको हाई क्वालिटी की इमेजेस और वीडियोस को यूज़ करना है जब भी आप अपनी वेबसाइट के लिए स्टोरी बनाते हैं। दोस्तों, आगे चलते हैं। तो आगे जो हमारा पॉइंट है, जो इन, इसमें कहा गया है गाइडलाइन में, सीक्वेंस वाइज जो आपकी स्टोरी कैसे होनी चाहिए, सीक्वेंस वाइज और नैरेटिव स्ट्रक्चर होना चाहिए, यानी एकदम सीक्वेंस में होना चाहिए। जिस तरह से एक कहानी होती है, एक, एक पार्ट आता है, फिर सेकंड पार्ट आता है, थर्ड पार्ट आता है, उस तरह एकदम सीक्वेंस में होना चाहिए। और जो ऑडियंस है, आपका जो व्यूअर है, वो उसको आराम से समझ जाए, उसमें कोई भी दिक्कत उसको नहीं होनी चाहिए। और ये तो आप आराम से सीख जाएंगे, अपने मोबाइल में आप स्टोरी खोल लीजिए, जो बड़ी बड़ी न्यूज़ वेबसाइट हैं उनको आप देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि सीक्वेंस में सब कुछ होता है। इसी तरह इसी तरह दोस्तों आपको स्टोरी बनाना है। नेक्स्ट पे चलते हैं। दोस्तों, इसमें गाइडलाइन में कहा गया है कि web stories must be complete.
आपकी जो स्टोरी है वो कंप्लीट होनी चाहिए, उसमें पूरी जानकारी होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए आपकी कोई हेल्थ वेबसाइट है, हेल्थ ब्लॉग है और आपने स्टोरी बनाई five tips for glowing skin, अपनी जो त्वचा है उसको गोरा बनाने के लिए पाँच टिप्स। तो दोस्तों उस स्टोरी में आपको वो पाँच टिप्स बतानी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि आपने एक बताई और छोड़ दी, दो बताई और आपने छोड़ दी, ठीक है। जितने का आप प्रॉमिस कर रहे हैं वो पूरा आपको वहाँ पे वादा निभाना है। तो आपकी स्टोरीज़ पूरी होनी चाहिए और वो आधी अधूरी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों आगे चलते हैं। तो इसमें आगे बताया गया है कि do not try to make a commercial story, मतलब आपको बहुत, आपको जो आपकी स्टोरी होनी चाहिए उसकी कुछ वैल्यू होना चाहिए। ये नहीं है कि सिर्फ आपने अपना कोई वहाँ पे लिंक लगा दिया, एफिलिएट लिंक लगा दिया और सिर्फ आप पैसा कमाने के चक्कर में हैं। तो आपकी स्टोरी का मकसद सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना नहीं होना चाहिए, उसमें वैल्यू होनी चाहिए और उससे पब्लिक का भी कुछ फ़ायदा होना चाहिए। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो आगे इसमें बताया गया है कि आपको यूज़ करना है video less than 15 seconds. Story में आप जो भी वीडियो यूज़ करेंगे वो 15 सेकंड से कम का होना चाहिए। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो इसमें आगे बताया गया है कि आपका जो वीडियो है, video should be shooted in portrait mode, यानी कि जो खड़ा खड़ा जो होता है उस तरह आपको वीडियो वहाँ पे अपलोड करना है, वो लैंडस्केप में नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो वो लंबा लंबा होता है यानी कि पोर्ट्रेट मोड में होता है, जैसे टिकटॉक था तो ही उसका वो रियल फीलिंग आती है और पूरे मोबाइल पे वो दिखाई देता है। तो ये भी आपको बात याद रखनी है कि जो भी वीडियो आप इस पे अपलोड करते हैं स्टोरी पे, वो पोर्ट्रेट मोड में होना चाहिए। दोस्तों इसमें नेक्स्ट पॉइंट है कि आपके वीडियो पर कैप्शन होना चाहिए, जिससे जो आपकी ऑडियंस है, आपका जो व्यूवर है, वो उसको समझ पाए। बहुत बार क्या होता है कि जो ऑडियंस होता है वो किसी भीड़ भाड़ वाले स्थान पर होता है, या मेट्रो में होता है, या बस में होता है, या ट्रेन में होता है। तो यदि वो साउंड नहीं सुन पा रहा है तो वीडियो पे जो कैप्शन होता है उसको देख के वो समझ जाएगा कि वहाँ पर आप कौन सा मैसेज देना चाहते हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो इसमें इन्होंने बताया है कि एक स्टोरी में सिर्फ एक लिंक आप लगा सकते हैं, चाहे तो आप अपना वेबसाइट का लिंक लगा दीजिए, चाहे आप अपना एफिलिएट लिंक लगा दीजिए, बस एक स्टोरी में एक लिंक लगाना है और ज़्यादा आपको नहीं लगाना है। यदि आप ज़्यादा लगाते हैं तो, तो, तो गूगल आपके ख़िलाफ़ कोई एक्शन भी ले सकता है और आपका नुकसान हो सकता है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो आपकी स्टोरी में मिनिमम फाइव और मैक्सिमम थर्टी पेजेस होने चाहिए, यानी कम से कम पाँच और ज़्यादा से ज़्यादा तीस पेजेस होने चाहिए। तो दोस्तों ये सारे, ये सब, ये रूल्स एंड रेगुलेशन है जो गाइडलाइन में बताया गया है। और दोस्तों ये जो गाइडलाइन है वो आप और अच्छी तरह जानना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहाँ पर जाकर आप Google Web stories की गाइडलाइन, रूल्स एंड रेगुलेशन सब कुछ वहाँ पे पढ़ सकते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।